किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, कभी न हार मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान। इस वीडियो में मैं 20 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं, तो वीडियो को जरा सा भी पॉज मत कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस रख दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का पहला क्वेश्चन मैंने लिया है, भिलाई इस्पात संयंत्र में उत्पादन प्रारंभ हुआ उन्नीस सौ अंठावन से उनसठ, उन्नीस सौ उनसठ से साठ और उन्नीस सौ साठ से इकसठ या फिर उन्नीस सौ छप्पन से सत्तावन। तो राइट आंसर हमारा बी नंबर आ जाता है दोस्तों, उन्नीस सौ उनसठ से साठ। ऑप्शन नंबर बी को आपको याद रखना है। भिलाई इस्पात संयंत्र में उत्पादन प्रारंभ हुआ था, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, बी नंबर। ऑप्शन बी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भिलाई इस्पात संयंत्र को किस खदान से लौह खनिज अयस्क प्राप्त होता है? दल्ली राजरा, बैलाडीला, झिलमिली या फिर बालाघाट। राइट आंसर हमारा ए नंबर आ जाता है दोस्तों, दल्ली राजरा। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। भिलाई इस्पात संयंत्र को किस खदान से लौह खनिज अयस्क प्राप्त होता है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, ए नंबर आ जाएगा, दल्ली राजरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना किसके अवस्थक प्रयत्नों से हुई थी? पंडित वामन राव लाखे, दूसरा है बी एन खरे और तीसरा है चंदूलाल चंद्राकर और ऑप्शन डी है पंडित रविशंकर शुक्ल। तो राइट आंसर हमारा डी नंबर आ जाता है दोस्तों, पंडित रविशंकर शुक्ल। ऑप्शन डी को आपको याद रखना है। भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना किसके अथक प्रयत्नों से की गई थी? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, Pandit Ravishankar Shukla. Option number D को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला देखिए, भिलाई इस्पात कारखाना किस देश के सहयोग से बना है? रूस, जापान, यूएसए या फिर पंडित जर्मनी। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, ए नंबर आ जाता है रूस। भिलाई इस्पात कारखाना किस देश के सहयोग से बना है? तो आंसर में आप लोग क्या टिक मार्क करोगे, रूस को। Option A is correct answer. अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में सीमेंट का कारखाना किस जिले में नहीं है? दुर्ग, रायपुर, जांजगीर चांपा या फिर जशपुर। आंसर में आप लोग क्या टिक मार्क करोगे, जशपुर को। Option D is correct answer. Chhattisgarh में सीमेंट का कारखाना किस जिले में नहीं है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, डी नंबर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री है रेडमंड सीमेंट फैक्ट्री, दूसरा है जामुल सीमेंट फैक्ट्री और तीसरा है सेंचुरी सीमेंट फैक्ट्री या फिर Modi cement factory. Correct answer हमारा बी नंबर आ जाता है दोस्तों, Jamul cement factory. Option number B को आपको याद रखना है। छत्तीसगढ़ की प्रथम सीमेंट फैक्ट्री है तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Jamul cement factory. Option B is correct answer. Next question, Mandar cement संयंत्र कहाँ स्थापित है? बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग या फिर भिलाई। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? रायपुर। ऑप्शन बी को आपको याद रखना है। मांदर सीमेंट संयंत्र कहाँ पर स्थापित है? रायपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिरमिनी प्रसिद्ध है इस्पात संयंत्र के लिए, कपड़ा उद्योग के लिए, सीमेंट उद्योग के लिए या फिर रबड़ उद्योग के लिए। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सी नंबर आ जाता है सीमेंट उद्योग के लिए। हिरमी प्रसिद्ध है किसके लिए है? सीमेंट उद्योग के लिए। ऑप्शन सी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, जिंदल इस्पात संयंत्र कहाँ है? राजनांदगांव, बिलासपुर, रायगढ़ या फिर रायपुर। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, रायगढ़ में है। जिंदल इस्पात संयंत्र कहाँ पर स्थित है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाता है? रायगढ़। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एससीसी की जामुल सीमेंट फैक्ट्री किस जिले में है? राजनांदगांव, बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाता है? स नंबर आ जाता है दुर्ग। एससीसी की जामुल सीमेंट फैक्ट्री किस जिले में है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? दुर्ग आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्य की ऊर्जा राजधानी है बिलासपुर, कोरबा, रायगढ़ या फिर रायगढ़। करेक्ट आंसर हमारा बी नंबर आ जाता है कोरबा। राज्य की ऊर्जा राजधानी है तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाता है? कोरबा। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, हनुमान एग्रो इंडस्ट्रीज पेपर कहाँ मिला है? बिलासपुर, नवापारा, चांपा <coughs> या फिर सिलतला। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बी नंबर आ जाता है Navapara. Option B is correct answer. Hanuman agro industries paper कहाँ मिला है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? नवापारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाफार्ज की गोपाल नगर स्थित सीमेंट फैक्ट्री किस जिले में है? रायपुर, जांजगीर चांपा, दुर्ग या फिर नांदगांव। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बी नंबर आ जाएगा जांजगीर चांपा। ऑप्शन बी को आपको याद रखना है। लाफार्ज की गोपाल नगर स्थित सीमेंट फैक्ट्री किस जिले में है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बी नंबर आ जाएगा जांजगीर चांपा। ऑप्शन बी को आपको याद रखना है। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन, अंजनी औद्योगिक प्रक्षेत्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? पेंड्रा रोड, मारवाही, पाली या फिर घरघोड़ा। राइट आंसर हमारा ए नंबर आ जाता है दोस्तों, पेंड्रा रोड आ जाएगा। अंजनी औद्योगिक प्रदेश कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ए नंबर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में फूड पार्क कहाँ स्थापित किया जा रहा है? राजनांदगांव, दुर्ग, बस्तर, कोरबा, रायगढ़, जशपुर या फिर रायपुर, बिलासपुर। राइट आंसर हमारा ए नंबर आ जाएगा दोस्तों, राजनांदगांव, दुर्ग। छत्तीसगढ़ में फूड पार्क कहाँ स्थापित किया जा रहा है? राजनांदगांव और दुर्ग में। तो ऑप्शन ए को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, बस्तर की प्रसिद्ध है साड़ियों के लिए, हस्तशिल्प के लिए, जूट के लिए या फिर कांच के सामान के लिए। करेक्ट आंसर हमारा बी नंबर आ जाता है दोस्तों, हस्तशिल्प के लिए। बस्तर किस लिए प्रसिद्ध है? हस्तशिल्प के लिए। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कोसा अनुसंधान केंद्र स्थित है सरगुजा, कांकेर, चांपा या फिर बस्तर। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? द नंबर आ जाता है दोस्तों, बस्तर। कोसा अनुसंधान केंद्र स्थित है तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? द नंबर आ जाता है बस्तर। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा कपड़ा मार्केट कहाँ स्थित है? रायपुर, राजनांदगांव, बिलासपुर या फिर भिलाई। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाता है? रायपुर। ऑप्शन नंबर ए को आपको याद रखना है। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा कपड़ा मार्केट कहाँ पर स्थित है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? रायपुर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, छत्तीसगढ़ में सर्वप्रथम सूती कपड़ा कहाँ बनाने का कारखाना बंगाल नागपुर कॉटन मिल कहाँ स्थापित किया गया? सरगुजा, दुर्ग, राजनांदगांव, रायगढ़। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, Rajnandgaon. Option C is correct answer. Chhattisgarh में सर्वप्रथम सूती कपड़ा बनाने का कारखाना बंगाल नागपुर कॉटन मिल कहाँ स्थापित किया गया है? तो राइट आंसर हमारा क्या जाएगा? राजनांदगांव। ऑप्शन नंबर सी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजनांदगांव की बंगाल नागपुर कॉटन मिल की स्थापना किसने की? नानाजी कावसई भाई, दूसरा है महंत घासीदास ने, तीसरा है जमशेद जी टाटा ने या फिर राजा दिग्विजय सिंह ने। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका राइट आंसर क्या आएगा। आई होप दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए हैं दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। मैं मिलता हूं अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.